ले जनाब, लेक्चर स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद उमर तुफैल और मेरी तरफ से आप सबको हैप्पी न्यू ईयर। आपने पिछला साल मेरे साथ तकरीबन नब्बे दिन सीखा कि Machine Learning data science क्या होती है, python क्या होता है और किस तरीके से उस पर काम किया जाता है। आज के इस लेक्चर के अंदर हम सुपरवाइज Machine Learning के जो एल्गोरिथम्स हैं उनको डिटेल में देखने वाले हैं और जो हमने पहले पढ़ा हुआ है उसकी सेंस बनाने की कोशिश हम करेंगे। अजम्पशंस देखेंगे, एडवांटेजेस देखेंगे, प्रोज देखेंगे, कॉन्स देखेंगे ऑफ डिफरेंट एल्गोरिथम्स। कुछ एल्गोरिथम्स जो हमने नहीं पढ़े हम उनको भी एक्सप्लोर करेंगे and then later on we will make up some kind of key जिसके बेस पे हम कोई भी एल्गोरिथम को सिलेक्ट भी कर सकते हैं और उस पर काम भी कर सकते हैं। मैं स्क्रीन आपके सामने पहले शेयर कर देता हूँ। आज का जो काम है वो हमारा इन चीज़ों से रिलेटेड है। कौन कौन सी चीज़ों से रिलेटेड है हम देखेंगे कि सुपरवाइज Machine Learning किस तरीके से काम करती है और आज मैं आप सबको खुशामदीद कहता हूँ इस लेक्चर के अंदर भी। अगर आप यहाँ पे गौर करें तो सुपरवाइज Machine Learning होती क्या है, अगेन वही चीज़ है जो हमने पहले भी देखी है, बट आज थोड़ा सा डिटेल में इसको देखेंगे कि supervised machine learning is a type of machine learning where an algorithm learns from labeled training data. ठीक है, फिर उसकी प्रेडिक्शन होती है। ये सुपरवाइज Machine Learning हम इस वजह से इसे बोलते हैं। अब सुपरवाइज को सुपरवाइज क्यों बोला जाता है? Because the process of an algorithm learning from the training data set can be taught of as a teacher supervising the learning process. जो हमारे पास डेटा है हम उसकी बेस पे इसको सुपरवाइज लर्निंग को supervised learning बोलते हैं। वो एक नाम है ना कि फैसलाबाद को फैसलाबाद क्यों बोला जाता है, क्या शाह फैसल वहां पे आया था या कोई और रीजन थी? इसी तरीके से किसी भी सिटी को इंडस्ट्रियल सिटी क्यों बोला जाता है और इंडस्ट्री होती क्या है? तो इसी वजह से सुपरवाइज Machine Learning में सुपरवाइज इस वजह से बोला जाता है क्योंकि जो हमारे पास डेटा होता है वहां से वो सीखता है Machine Learning मॉडल और उसकी बेस पे हमें प्रेडिक्शन देता है। और अगर उस डेटा को हम देखें तो उसको हम एज ए टीचर अगर कंसिडर करें तो ये एक सुपरवाइज Machine Learning होती है। अब एल्गोरिथम्स जो हैं continuously makes prediction on training data and is corrected by the teacher. ठीक है, वो प्रेडिक्शन करता जाता है और जो हमारे पास सुपरवाइजर होता है वो उसको करेक्ट करता जाता है और इस बेसिस पे हमारा जो सारे का सारा काम है वो मलहूज़ खातिर रखते हुए सुपरवाइज Machine Learning काम करती है। एंड ये लर्निंग स्टॉप होती है जब सुपरवाइज Machine Learning एक एक्सेप्टेबल लेवल ऑफ परफॉर्मेंस को अचीव कर लेती है। It's very simple, very unique. और जब एक्सेप्टेबल पॉइंट तक हम पहुंच जाते हैं तो हम कहते हैं कि जी अब सुपरवाइज Machine Learning जो है वो हमारे पास बेसिकली काम कर रही है। ये सब कुछ आपको पता है, लेकिन जो मेन चीज यहां पे हम देखने वाले हैं वो की एस्पेक्ट्स हैं। सुपरवाइज Machine Learning के जो की एस्पेक्ट्स हैं उसमें लेबल डेटा है, मॉडल ट्रेनिंग है, प्रेडिक्शन है, एवेल्युएशन है। हम सबसे पहले लेबल डेटा देते हैं किसी भी एक एल्गोरिथम को, फिर हम मॉडल को ट्रेन करते हैं using that algorithm, and then later on हम फिर प्रेडिक्ट करते हैं उस एक डेटाबेस से सीखने के बाद।
देन हम क्या करते हैं, इवेल्युएट भी करते हैं डेटा की मॉडल की प्रेडिक्शन को। ये एक प्रॉपर प्रोसीजर होता है जब भी आप कभी सुपरवाइज Machine Learning के टास्क को देखते हैं। लेबल डेटा है, मॉडल की ट्रेनिंग है, प्रेडिक्शन है एंड देन एवेल्युएशन है। ये चार स्टेप हमने बड़ी डिटेल में पिछले दिनों में सीखे हैं। ये दोबारा से आपको बताने का मकसद ये है कि आपको पता चले कि जो हमने काम किया है वो किसी बेसिस की बेस पे आगे लेके हम चल रहे हैं, ठीक है। अब इससे भी आगे जो अगला हमारा सिनेरियो है वो हमें कहता है कि सुपरवाइज Machine Learning के दो टाइप्स हैं, एक क्लासिफिकेशन है, एक रिग्रेशन है। और ये क्लासिफिकेशन वो चीज होती है जब हमारे पास कैटेगरी को आउटपुट कहा जाता है, और रिग्रेशन वो होती है जब हम न्यूमेरिक वैल्यू को आउटपुट में कंसीडर करते हैं। से फॉर एग्जांपल अगर हम कैटेगरी की बात करें तो स्पैम है ईमेल या नॉट स्पैम है, तो ये हमारी सुपरवाइज Machine Learning की क्लासिफिकेशन की टाइप है। और जब हम कहते हैं कि किसी का वेट या डॉलर की प्राइस या कुछ भी ऐसी चीज जो न्यूमेरिक वैल्यू में आती है उसे हम रिग्रेशन बोलते हैं, ठीक है। ये आपने देखा है। फिर हम चलते हैं कॉमन एल्गोरिथम्स जो सुपरवाइज Machine Learning के अंदर हमने बेसिकली पढ़े भी हैं, और कुछ एल्गोरिथम्स ऐसे हैं जो आपने नहीं पढ़े लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये एल्गोरिथम्स भी एग्जिस्ट करते हैं। और ये एल्गोरिथम्स कौन-कौन से हैं और किस तरीके से एग्जिस्ट करते हैं, हम उस पर पहले बात करते हैं। सो सुपरवाइज Machine Learning के अंदर लीनियर रिग्रेशन हमने पढ़ा, लॉजिस्टिक रिग्रेशन पढ़ा, डिसीजन ट्री पढ़ा, एसवीएम पढ़ा, रैंडम फॉरेस्ट पढ़ा, फिर हमने ग्रेडियंट बूस्ट मशीन पढ़ा, एक्सजी बूस्ट पढ़ा, and there are many other topics, naive Bayes भी हमने पढ़ा जो हमने सुपरवाइज Machine Learning के अंदर पढ़े हैं। कुछ कॉमन्स मैंने आपको बता दिए। और सुपरवाइज Machine Learning की जो मेन एप्लीकेशन है वो स्पैम डिटेक्शन में है, कस्टम चर्न प्रोडक्शन में है और प्रेडिक्शन में एंड क्रेडिट स्कोरिंग या सेल्स फोरकास्टिंग में है। इसके अलावा और भी बड़ी एग्जांपल्स हैं किसी भी Machine Learning के, ये एआई के टास्क की, जो आप देख सकते हैं, जो हमने पढ़ी भी हुई हैं। ये सारे लेक्चर का दारोमदार आपकी अंडरस्टैंडिंग पे है। अगर अब आपको ये बातें समझ आ रही हैं, इसका मतलब आपने Machine Learning को बड़ी गौर से देखा है और मेरे साथ बड़ी गौर से इसको स्टडी किया है। अब बात जो है स्पैम डिटेक्शन के अंदर हम क्लासिफाई करते हैं किसी चीज को। कस्टमर चर्न प्रेडिक्शन के ऊपर हम क्या करते हैं, प्रेडिक्ट करते हैं whether a customer will leave a service और नॉट, ठीक है। फिर हम क्रेडिट स्कोरिंग देखते हैं, जैसे हम देखते हैं कि अगर हम बोरोवर्स को मतलब एक लोन देना चाह रहे हैं तो उसकी वर्थ क्या है, क्या वो हमें पैसे वापस करे या नहीं करेगा। जैसे आपने किसी दोस्त को पैसे देने हो ना, आप पूछते हैं कि यार ये फलां दोस्तों के इसने पैसे, उनसे पैसे लिए थे, क्या उनके वापस कर दिए, या इसका ਇਹਦਾ ਵਿਹਾਰ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ है, यानी कि ये कैसा लोगों के साथ पेश आता है जब ये उधार लेता है। तो उन सारी चीज़ों को क्रेडिट वर्दीनेस बोलते हैं। ये एक बैंक्स जो हैं इसको यूज करते हैं, उस पर काम करती हैं। फिर सेल्स फोरकास्टिंग है, हम फ्यूचर सेल्स की अमाउंट को यहाँ पे प्रेडिक्ट करते हैं सुपरवाइज Machine Learning के अंदर। और ये एप्लीकेशन आपने बड़ी डिटेल में मेरे साथ पढ़ ली हुई है। अब सुपरवाइज Machine Learning के कुछ चैलेंजेस हैं, और वो चैलेंजेस क्या हैं। एक चैलेंजेस, सबसे बड़ा एक चैलेंज है ओवरफिटिंग का। A model might perform well on training data, क्योंकि सुपरवाइज्ड हमारे पास डेटा होता है, लेकिन It will poorly perform on unseen data, यानी कि ये अपने अनसीन डेटा पे अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा या नहीं करता मोस्ट ऑफ द केसेस में, बट ट्रेनिंग डेटा पे अच्छा करता है। और हमने कुछ एल्गोरिथम्स ऐसे भी देखे कि हम ओवरफिटिंग की प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर रहे हैं, खासतौर पे जब हम बैगिंग और बूस्टिंग के एल्गोरिथम पढ़ते हैं, या हम डिफरेंट किस्म के सबसेट्स बना रहे हैं, या बूटस्ट्रैपिंग कर रहे हैं, या किसी भी किस्म का जो भी हम एल्गोरिथम में चेंजेस कर रहे हैं टू रिड्यूस ओवरफिटिंग, हम उसको वहां पे ओवरकम कर पा रहे हैं। फिर डेटा क्वालिटी आ गया। The performance of a supervised machine learning algorithm heavily depends on the quality and the quantity of data. Data कैसा है, अगर सुपरवाइजर ही खराब होगा, बिका हुआ होगा, या आप ये कह लें, आ, आपको भी मैं एक मिसाल देता हूं, बड़ी देसी सी एग्जाम्पल है। अगर आप कोई एग्जाम देने गए हैं, ठीक है, और आप वहां पे देखें कि अक्सर औकात निगरान जो होते हैं, पाकिस्तानी एग्जाम सिस्टम की मैं बात कर रहा हूँ, वो बूटियां पकड़ा रहे होते हैं या दोस्तों की हेल्प कर रहे होते हैं या ऐसे बच्चों की हेल्प कर रहे होते हैं जिनके लिए या तो उन्होंने पैसे खाए होते हैं या उनके जानने वाले होते हैं। So on the other side अगर आप देखें तो एक सुपरवाइजर ही गलत परफॉर्म कर रहा है तो बच्चे ने क्या खाक परफॉर्म करना है जब वो किसी फील्ड में जाएगा। या आप ये कह लेंगे वो पैसे दे के नहीं अक्सर औकात मैट्रिक में एफएससी में लोग पास हो जाते हैं, आपको भी पता है ये चीज़ का, तो वो क्वालिटी ठीक नहीं है उनके डेटा की, ट्रेनिंग ही ठीक नहीं है, तो वो क्या अच्छा परफॉर्म करेंगे। That's why we need to work on data quality and the quantity as well. ये दो चीजें बड़ी मैटर करती हैं सुपरवाइज Machine Learning के टास्क के अंदर, और ये दोनों हमारे मेजर चैलेंजेस भी हैं। ठीक है, अब आगे चलते हैं हम और सुपरवाइज Machine Learning को एक लाइनर के अंदर मैं आपको बताता हूं कि supervised machine learning is a powerful, powerful for task where historical data predicts future events. ठीक है, however its effectiveness relies on the quality and of the training data and the ability to generalize from that data into an unseen situation. Means to say, supervised machine learning एक powerful task है जो historical data, data की बेस पे predict करता है फ्यूचर के इवेंट्स को, और ये इसकी इफेक्टिवनेस रिलाई करती है कि quality of the training data कैसा जो है वो आपके पास आ रहा है। ये है जी सुपरवाइज लर्निंग। और सुपरवाइज लर्निंग को अगर आप अच्छे तरीके से समझ रहे हैं और इसको पढ़ रहे हैं, then it means you are going in right direction. ठीक हो गया जी, यहां तक आपको क्लियर हो गया सुपरवाइज Machine Learning क्या होती है। और ये मैंने रिपीट इस वजह से करवाया ताकि आपको समझ आ सके कि सुपरवाइज Machine Learning हमारे पास काफी ज्यादा काम जो है वो परफॉर्म करती है और उसके कुछ चैलेंजेस भी हैं। अब हमने सुपरवाइज Machine Learning पढ़ ली है यहाँ पे।